सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, उस बालक को आशीर्वाद देकर सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज आगे प्रचार करने के लिए चले गए। जब आगे प्रचार करने जा रहे थे तो रास्ते में श्री गुरु नानक देव जी महाराज को एक व्यापारी मिला। स, उस सतगुरु जी ने देखा कि उस व्यापारी ने कंधे पर कुछ लाद रखा है। सतगुरु ने उस व्यापारी से पूछा कि तुमने ये कंधे पर क्या लाद रखा है? उस व्यापारी ने कहा, मैं नमक, रुई और तेल का व्यापार करता हूँ। जीवन चलाने के लिए गांव-गांव जाकर यह सामान बेचकर अपने परिवार का पालन पोषण करता हूँ। सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज ने कहा, आप अपनी गठरी खोल कर दिखाओ, आप अपनी गठरी नीचे रखो और मुझे खोल कर दिखाओ। यह सुनकर व्यापारी ने अपने कंधे से गठरी नीचे उतारी, खोलकर सतगुरु जी के आगे सतगुरु जी के आगे अपनी गठरी रख दी। सतगुरु जी ने सामान तोलने वाले बट्टे देखे और सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज ने वह जो बट्टे थे तोलने वाले, सामान तोलने वाले, वे अपने हाथ में उठा लिए और उस व्यापारी को कहा कि ए व्यापारी, इन बट्टों के नाम बताओ। व्यापारी ने कहा, पाँच किलो, ये दो किलो का है, ये पाँच किलो का है, ये एक किलो का है और एक ये पाव का है। पाव बोलते हैं दो सौ पचास ग्राम को, टू फिफ्टी ग्राम को। तो सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज दो सौ पचास ग्राम वाले बट्टे को हाथ में लेकर कहते हैं कि ये जो छोटा बट्टा है, ये सबसे छोटा बट्टा जो है यही पूजने योग्य है। यह बात सुनकर व्यापारी समझ गया कि जो जाने अपने को नीचा सो ही गणिए सबसे ऊंचा। अगर मैं नम्रता में आकर सतगुरु के आगे झुक जाऊंगा तो सतगुरु मुझे इलाही दात भी दे देंगे। वह व्यापारी सतगुरु के चरणों में समर्पण भाव से बैठ गया। सतगुरु जी के चरणों में श्रद्धा भाव से अपना सिर झुका दिया। काफी देर तक सतगुरु के चरणों से सिर उठाया ही नहीं। सतगुरु जी ने उस व्यापारी की दीनता देखकर कमल फूल जैसा हाथ, कमल फूल जैसे हाथ उसके सिर पर रख दिए। उसी समय उसके व्यापारी के अंदर से भाव जाग गया। जैसे ही सतगुरु के हाथ चरण, जैसे ही कमल रूपी हाथ कमल फूल जैसे हाथ उस व्यापारी के सिर पर लगे तो उस व्यापारी के मन के अंदर भाव जाग गए। उस व्यापारी ने कोई सेवा भी नहीं की थी, फिर भी सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज ने उसे मुक्ति दे दी, उसके ऊपर दृष्टि डाल दी, उसके ऊपर स्वली नज़र डाल दी, मेहर भरा हाथ रख दिया, तो इस तरह उसे मुक्ति मिल गई। इसका क्या कारण है? उसने इतनी सी देर में, वो ज्ञानवान भी नहीं था, ज्ञानवान हो गया। तो भाई बालाजी को शंका हुई। उन्होंने उसी समय सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज से पूछा पूछा कि ये बताओ कि इसको, इन्होंने तो, इस व्यापारी ने तो कोई ब्रह्म ज्ञान भी नहीं लिया, कोई सेवा भी नहीं की, कोई ये नाम भी नहीं जपता, तो इसको मुक्ति कैसे मिल गई? तो आगे से सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज ने इस तरह एग्जाम्पल देकर समझाया। उन्होंने कहा कि इस व्यापारी ने पिछले जन्म में बहुत सत्संग किया, बहुत सिमरन किया, बहुत सेवा की, लेकिन ब्रह्म ज्ञान लेना बाकी रह गया था। कहते हैं कि जिस प्रकार जब दीपक जलाना होता है, तेल, बाती, दिया सब कुछ होते हुए सिर्फ उसको माचिस की तीली से जलाना बाकी रह जाता है। जब माचिस की तीली से बाती को जलाते हैं तो दिया जल उठता है, रोशनी हो जाती है। इसी प्रकार इस व्यापारी के साथ भी हुआ। सब कुछ इसने किया, सेवा भी की, सिमरन भी किया, सत्संग भी किया, लेकिन ब्रह्म ज्ञान नहीं ले सका। ब्रह्म ज्ञान लेने से पहले ही इसके श्वास पूरे हो गए और यह शरीर छोड़कर इस संसार से चला गया। अब इसको ब्रह्म ज्ञान लेने के लिए, मुक्ति पाने के लिए दोबारा मनुष्य जन्म लेना पड़ा। इस प्रकार सतगुरु श्री गुरु नानक देव जी महाराज ने उसको ब्रह्म ज्ञान देकर उसकी मुक्ति कर दी। कहते हैं कि सतगुरु के दर पर चाहे कोई कितनी भी आकर सेवा कर ले, सिमरन कर ले, सत्संग कर ले, उसका फल तो मिलता है, लेकिन मुक्ति नहीं मिलती। मुक्ति तभी मिलती है जब इंसान सतगुरु के चरणों में आकर इस ब्रह्म ज्ञान को पा लेता है, तभी ये आत्मा रोशन होती है, ये आत्मा को उजाला मिलता है। ये ब्रह्म ज्ञान जब मिल जाता है आत्मा को, इस परमात्मा का पता चल जाता है, ये रोशन हो जाती है, तो तभी ये आत्मा मुक्ति भी पाती है। सेवा, सिमरन, सत्संग करते हुए ब्रह्म ज्ञान लेना बहुत ज़रूरी है।
इसलिए हमने ब्रह्म ज्ञान लेकर सेवा सिमरन सत्संग करते जाना है, तभी हमारे जीवन का पार उतारा है। इस तरह हमें इन से भी सुनने को मिला, इस साखी से भी हमें यही सीख मिलती है कि हमने ब्रह्म ज्ञान लेकर अपने मन में दिवाली करनी है। जैसे sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने भी कहा है, छट जाए अज्ञान अंधेरा तो फिर रोज दिवाली है, ज्ञान उजाला डाले डेरा तो फिर रोज दिवाली है, मन अवध में राम जो आए तो फिर रोज दिवाली है, अहंकार का वध हो जाए तो फिर रोज दिवाली है, जोत से जोत जगाते जाएं तो फिर रोज दिवाली है, रोशन राह बनाते जाएं तो फिर रोज दिवाली है, प्रेम प्रीत की फुल झड़ी हो तो फिर रोज दिवाली है, मिलवर्तन की जुड़ी कड़ी हो तो फिर रोज दिवाली है, समदृष्टि की बटे मिठाई तो फिर रोज दिवाली है, जग हो एक परिवार की न्याई तो फिर रोज दिवाली है, झूठ पर मन की विजय हो तो फिर रोज दिवाली है, कहे हरदेव सत्य की जय हो तो फिर रोज दिवाली है। फिर दिवाली ही दिवाली हो जाती है जब इसमें ब्रह्म ज्ञान, आत्मा को ब्रह्म ज्ञान मिल जाता है, परमात्मा मिल जाता है। फिर कहते हैं कि हर दिन है खुशियाँ, हर दिन त्योहार, संतों के आंगन में छाई बहार। फिर ये मन में हर समय बहारें ही बहारें होती हैं। हर पल संतों महापुरुषों की खुशियाँ और, और हर पल त्योहार ही होते हैं, हर दिन खुशियाँ होती हैं, त्योहार होते हैं। इस तरह कहते हैं कि ब्रह्म ज्ञान का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। ये सतगुरु आप मुखत मुखत करे संसार। ये चाहे इंसान कितने भी काम कर ले, कितने भी पुण्य दान कर ले, कुछ भी कर ले, अच्छे से अच्छे कर्म कर ले, लेकिन ब्रह्म ज्ञान के बिना मुक्ति नहीं मिल सकती। मुक्ति का दाता ये सतगुरु होता है और सतगुरु ही मुक्ति दे सकता है। आप मुखत मुखत करे संसार, तीस जन को सदा नमस्कार। ऐसे सतगुरु को हम हर पल नमस्कार करते हैं। कहते भी हैं, sampuran avtar vani में भी कहा है, सतगुरु आंदा दुनिया उत्ते सारे ही संसार लई, सतगुरु आंदा दुनिया उत्ते केवल परोपकार लई, सतगुरु आंदा दुनिया उत्ते एके दे प्रचार लई, सतगुरु आंदा दुनिया उत्ते एके दे आधार लई, गुरु वर्गा कोई दाता नहीं है, मत एदी जई मत नहीं, कहे अवतार गुरु दे बाजों दरगाह रहंदी पत नहीं। गुरु के बिना किसी ने भी दरगाह में भी लाज नहीं रखनी है, गुरु ने ही बचाना है।
आखिर नू कम गुरु ने आना, गोरे चिट्टे चम नहीं, अवतार दे सिख तो लेखा मंगे, धर्म राय दा दम नहीं। धर्म राय की भी हिम्मत नहीं है कि वो सतगुरु के सिख से लेखा मांग ले। कहते हैं कि इस तरह सतगुरु के चरणों में जो आकर जुड़ जाता है, इस ब्रह्म ज्ञान को पा लेता है, तो अपना लोक सुखी और परलोक सुहेला कर लेता है और मुक्ति मिल जाती है। ये जन्म मिला ही मोक्ष के लिए है, मुक्ति के लिए है। इसलिए आओ हम सतगुरु के चरणों में यही अरदास करते हैं, सच्चे पातशाह सबके घरों में सुख देना, खुशियाँ देना, सबको दे खुशियाँ, सुखी हो जाए कुल दुनिया, रहमत कर दे दाता मेहरबान। सच्चे पातशाह सबके घरों में खुशियाँ देना। ये जो ब्रह्म ज्ञान रूपी दीपक है हर एक के मन में जलता रहे। हम सतगुरु के बहुत ज़्यादा धन्यवादी हैं, आभारी हैं, जिन्होंने हमें ब्रह्म ज्ञान देकर अपने चरणों से जोड़ा है। सच्चे पातशाह जिस तरह आपने ये मेहर की है, इसी तरह अपनी मेहर करते रहना, अपनी सुवल्ली नज़र हम सब पर रखना, अपना मेहर भरा हाथ हम सब पर रखना और इसी तरह हमें अपने चरणों से जोड़ के रखना। सारे सुख दुनिया दे पा दो साडी झोली विच, फिर भी मिलाई रखी संतां दी टोली विच। कर मेहर मेरे दाता तेरा नाम ना भुलावां, स्वासां दे मणके मणके तैनू सिमरदी जावां। हे सच्चे पातशाह इतनी मेहर करना कि हम आप जी का नाम कभी भी ना भूलें, हम हर पल आप जी को याद रखें। हमारे मन में ये ब्रह्म ज्ञान रूपी ज्योत जो है ये जलती रहे, अंतिम श्वासों तक हमारी आप जी के चरणों में तोड़ निभ जाए। इसी तरह हम सेवा सिमरन सत्संग करते हुए आप जी के चरणों से जुड़े रहें, यही मांग मांगते हैं। सच्चे पातशाह प्रवान करना, अगर कोई गलती हो गई हो तो माफ़ कर देना। दासी सिमरन कराएगी, सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। हाँ संगत जी, रोम रोम में राम बसेगा, राम राज्य आ जाएगा, कहे हरदेव ब्रह्म ज्ञान से जग सारा सुख पाएगा। हाँ संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.